हुआ हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है दुरू अपने स्वावत का दाओ अपने चैनल पर आज हम पढ़ने आए बीए प्रोग्राम फर्स्ट यर का सेकिंड सेमिस्टर इंगलेज लैंग्विज श्रू लिटरेचर का करता है तो फ्रस्ट पर्सक्राइब में त्सक्राइब करेंग हुए आज की मीडियों फर्स्ट सिकंड तो करेंगे जो कि हमारे ती जियर टेज़े बुक्राइब इसक्राइब हमें तो हम पूल पोछन डिस्क्स करेंगे तौ चलिए शुरू करते हैं हैं अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूर है जिससे के आप वह समझने को दिक्रना हो चलिए शुरू करते हैं हमरा फर्स टॉप तो और साथ हैं कि internet को कैसे देखा जा रहा है ? एक प्रेशर की तरह है ? Norwegian knowledge pass पर एक प्रेशर की तरह है प्रेशयो pond प्रेशयो knowledge प्रेशयो नौलीज की तरह देख जा रहा है then when internet developed that time it was not a medium of entertainment or commerce जब इंटरनेट स्रिफ बनाया था कि इंटरनेट का यूसरे एक उनिवर्सिटी को दूसरे इंटरनेट का यूसरे चाहिए जा सके नॉर्मल ही तो उस समय नहीं था इंटर्टेन्मेंट का और कॉमर्स का लोगों को इंटर्टेन नहीं करता था ना कि इंटरनेट पो कुछ आता था और नहीं उससे अर्थ वेश्टा या फिर कॉमर्स को यह बदल आ सकता था तो यह इंटरनेट था तो इट वास यूज इन बिग वे टो कनेक्ट विन्युवर्सिटीज आराउंड द वर्ड ठीक है तो जब इंटरनेट बना था तो वह एक बहुत वड़े वे में यूज किया जाता था तो कनेक्ट और यूणिवर्सिटीज एक उनिवर्सिटीज को कनेक्ट करने के लिए विश्व इध्याले जो इंटरनेट प्रामेरली यूज्ट फॉर परपस इंटरनेट किस किस परपस के लिए उस समय यूद्ध किया जाता था जब बना था इसका डेवलपमेंट हुई ती जैस्ट तो गुरूप डिस्केशन के लिए इंटरनेट यूज होता था ब्लॉक्स लोगों ने अपने ब्ल magyzine का यूज की आज़ा तो तो शोफ्ट कोपी गाले मैगजेन टाइप ठीक है फिर मेलिंग लिस्ट और फॉंस ठीक है किसी को मेल कर ना या फिर उट लिस्ट बनाना मेल इंगल छी क्वट दर फॉंस फॉंस कोई फों अपलाइ करना या या फिर किसी काम के लिए फॉन फ विकिपीडिया गूगल सर्च अनदर टूल्स डेवलप ठीक है तो जब इंटरनेट बन चुका था तो उसके बाद लोगों ने अपनी साहिता के लिए अलग लग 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 लोगों अपने लग लग अटर टूल को डेवलप किया गूग बना लिया एक जहाँ पर सारी नॉलीज में सके हैं गूगल बना लिया जहाँ पर हम पुछाइं स कर सकें फेस्बुक बना लिया जिस पर कि हम शोशल मीडिया से कनेक्ट रह सके हैं दूसरे से से तो यह वे ता देन लार्ग नंबर ओफ पीपल केन कॉंस्ट्रिवूट तो दा ग्रोथ ऑफ नॉलीज विदाउट बीग अपार्ट ऑफ एन इंस्टिटूट बिना किसी इंस्टिटूट का पार्ट बने लोग इंटरनेट पे अपनी नॉलीज टाग सकते हैं तो जिससे इंटरनेट तो डैवलप हुआ था तो इंटरनेट पे नॉलीज आ रही थी और दूसरा लोगों को किसी इंस्टिटूट का पार्ट नहीं वरना पड़ता था तो जिससे कि लोगों के पैसे बचते थे टाइम बचता था और वो अपने टाइम के हिजाब से नॉलीज प्रवाइट कर सकते हैं इसका मा आपिस करंग में था सबस्देखा है तो तुछ इस तरह बोड़ी इंटरनेंट मेड़्मेंट हुई तो इंटरनेट पीछे गएगे थे रारा twinड फारा मीड हुआ तु४ मालों किप्रॉँ पीच्छे कर दी अन्ष इसका माखर की इंटरेंट में पीछे ऺड़ा तो इसर मे आई फेस्बूक एस्बूक तो इन सारे इंटरेट को थोड़ा पीछे कर दिया तो सारी चीजें इसे उदर इसप्रेट होने लग गई यसे लेंट बनेट फर्डा फीकेश्र हो गया इन नेक्स्ट टॉपिक है सोचल मीडिया – दवर्ड वड फॉप्पियंजिस ठेक है रिखिश्पर को सब्सक्राइब फ़की नेयो 11 करinator 15 को इसेंच्व पर करा है ग। तो एक तरह का टूल है जहांपा हम क्या शेयर करते हैं टेक्ट शेर करते हैं, image, videos and everything, हम सब कुछ महाँ शेर कर सकते हैं, but there are mostly used to share image, video and sometimes political message, ठीक है, तो वहाँ पे जाद़ तर क्या share किया जाता है, इमेज, video and sometimes political message, ठीक है, तो हर चीछ शेर नहीं की जाती है, ये सिर्फ कुछ particular चीछ शेर की जाती है, ठीक है, हम लोग सब कुछ पोस्ट शेर नहीं करते हैं, जैसे कि Facebook पे हम से पोस्ट शेर करते हैं, फोटो, वीडियो और कोई message ऐसे हमने time करा, तो हम लोग से share करते हैं, लोगों के साथे, WhatsApp का भी है, हाल है, कि हम WhatsApp पे पही शेर करते हैं, तो ये है, जबकि ये बने किसलिए था, text, videos, images and everything like a J4, anything extra, which we can share on Instagram, either Facebook or WhatsApp, तो next नहीं देखते है, author point out that there is no way to check the authenticity of information put by million of users, तो ये काफी important point है, तो जब internet बना था, जब internet की development हुई थी, just, तो उस समय internet पे जादातर लोग नहीं थे, जो भी लोग थे, वो लोग knowledge के grow करने में help कर रहे थे, knowledge के grow करने में help कर रहे थे, ठीक है, तो उस समय authenticity की कई जादा जरूत नहीं थी, पर छफे social media आया, millions of users हो गए, तो आप दी जानते है, Facebook हो कितनी बड़ी जंकिया में लोग यूज करते हैं, तो आर्थर ने ये point out करा है, कि ये social media है, ठीक है, वहां पर कोई भी authenticity of information put by millions of users, ठीक है, तो वहां पर कोई एक ऐसी particular pranali नहीं है, ठीक है, एक तरगा structure नहीं है, कि जहां पर कोई information share की जाए, तो ये check करा जाए, कि वो information सची है, मलब रियल है, या फिर fake है, ठीक है, ये real message है, ठीक है, तो ये कोई facility नहीं है, तो ये काफी important point है, पर अर्थर में point out करा है, there is no way to check the authenticity of knowledge, ठीक है, information, information पर check करने का कोई structure नहीं बनाया गया, put by millions of users, और ये नहीं है, कि वहां पर एक एक या दो यहां पर millions of users है, तो ये काफी cutting होता है, check करना है, ठीक है, then our next topic है, new challenges, ठीक है, internet के आने के बाद हमारे सामने क्या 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 है, ये challenges आये, दोने देखते है, और थर, discuss some of challenges that focus us today, ठीक है तो, और थर, में कुछ challenges discuss करे हैं, जो कि हम आज़कर face कर रहे हैं, ठीक है, तो देखते ठीक है, how to win, remove the habit, people away from the social media, new television, what's knowledge, towards knowledge, ठीक है, ठीक है, तो, कैसे हम habits दो है, शोर्षाल में रहे हैं, उससे अलग हटके, या फिर उससे दूर होके knowledge की तरफ चाह सके, ठीक है, ठीक है, तो ये काफी, बड़ी प्राबलम है क्यों कि आज़कर लोग knowledge नहीं देना चाहते, या फिर लोग सिर्फ शोशल मेडिया यूस करते हैं, और महां से जो knowledge gain करते हैं, उसी पर सोचते हैं, कि उन्होंने काफी सार knowledge gain कर लीए, ठीक है, पर फिर नॉलीज और नॉलीज की कोई पक्का वो नहीं होता, जो knowledge सची है, ठीक है, तो कोई भी people knowledge नहीं देना चाहता, तो हमें, या फिर हम cassette कर सकते हैं, रो रमेम तो नॉलीज के लिए जो की रेधर क्रिएशन चाहब हम नॉलीज के लिए जो की रेधर क्रिएशन चाहब हम नॉलीज अपनी दे सके हैं या फिर क्रिएट कर सके हैं तो जैसे हम देख सकते हैं कि टेलिविजर पर सीरीज जो आती है या फिर चीज़ आती है उन सबका नमरिंग बढ़ता जा रहा है तो हम इसे किस तरह कर सकते हैं पर नॉलीज को हम बढ़ा सकते हैं ठैक है तो और्थर शायर्थ तिक द़र्टिक देख सकते हैं ओझनी शक्ति है कि ऑऊर्थर जोंतार कि जहोना जन्रेशन है कि पस्क Understand सकी है कि जन्रेशन है एसे जिंदा कि औंपाइशन है वह खिला हो औरक भी एंदू सैफाना चाहलना, इसे निखी kedodage chemotherapy अगर हम उसे बचा सके इट फरॉमान विकमिंग अ टूल ऑफ इंटर्टेनमेंट इंटर्टेनमेंट के टूल बनने से अगर हम उसे बचा सकते हैं तो मेभी इट वोड बी थालफुल फोर उस यह हमारे बहुत है फोल होगा क्यों कि हमें फिर भी की पीडिया एक ऐसे जनरेश इटिसकस कर लेते हैं तो सुचल मीडिया जो है वो कैसे डेंजरेस है ठीक है तो इसके दो ही कहारण है कि फ़र्स्ट शॉशल मीडिया ने हमें लेजी बना दिया ठीक है यह मत्व बना जिए है जाय यह दैने सब्सक्राइबllिक लेफ़े टरब सोचल मीडिया लेorg भी discern कि ऐसे आप गरते है एक उसा ग्रहाग बना दिया जो कि इंटरनेट पर शivamente साब वह भी किसी और के दोरा पैसिव कंस्यूमर ठीक है तो यह सकतु है जैंज इस नॉलिच प्रोड्यूश तो नॉलिच किस तरह प्रोड्यूश होती है तो मैं आपको पिछली वीडियो बता है कि नॉलिच तो, by seeking continuously किसी चीज को देखना और समझना, then asking a question, questioning से knowledge produced होती है, जब हम question पूछते हैं और किसी चीज को continuously समझने की गोजिस करते हैं, तो उसे knowledge produced होती है, then next question, what was the crisis at Wikipedia, ठीक है, Wikipedia पर क्या श्राप था, या फिर crisis था, ठीक है, तो याँ भी जनते हैं कि Wikipedia को बनाया गया था, कि internet पर सारी के सारी human knowledge एक जगे खटा की जा सके, Wikipedia इसके लिए बनाया गया था, परन्तु, क्या लिखत है कि लोग भापे Wikipedia पर knowledge नहीं दे रहे, ठीक है, वहाँ पर lack of people है, lack of creation है, जिसके हमें दिख्काद है, ठीक है, यह problem है, lack of creation की, then people are just providing those information which is already on internet, ठीक है, तो कुछ लोग ऐसे हैं, जो कि, कुछ ऐसे information प्रोवाइड गर रहे हैं, जो कि internet पर पहले से ही है, ठीक है, तो यह है वो कारणा, then what is encyclopedia, what is an encyclopedia, encyclopedia क्या है, ठीक है, तो आप जानते है, Wikipedia से पहले एक encyclopedia बनाएगी थी, encyclopedia इसलिए बनाएगी थी, कि human है, human की साही knowledge, जितनी भी knowledge है, उसको एक जगे खटा करा जा सके है, ठीक है, और कोई भी व्यक्ति उसे अपने मन चाहिए time पर, मतलब कोई भी व्यक्ति किसी भी time पर उसे serve कर सकता है, उसे देख सकता है, ठीक है, तो इस तरह encyclopedia बनाएगी थी, then, पहली encyclopedia published हुई थी, 1751 में, ठीक है, 1700 क्याओं में पहली encyclopedia को published किया रहा था, ठीक है, then next question, when did completion of encyclopedia begin in Europe and did it have any impact on Europe, ठीक है, तो जो पहली encyclopedia है, वो 1751 में complete की गई थी, ठीक है, वो भी Europe में complete की गई थी, और से published किया गया था, then, इसका क्या impact पड़ा और Europe, इसका impact पड़ा कि कुछ समय बाद, ठीक है, इसका impact पड़ा कि last volume के publish होने के 17 साल बाद, मतलब encyclopedia की last volume थी, उसके complete होने के 17 साल बाद, publish होने के 17 साल बाद, जो French Revolution, ठीक है, फ्रांस में एक तरह की क्रांती का आरब हुआ, ठीक है, क्रांती शुरू होई, तो यह उसका, एक main fact है कि 17 साल बाद, फ्रांस में क्रांती शुरू होगी, encyclopedia है उसके, so, यह को सब्यों जादा next question देखते है, then, हमारा next question है, what are the two important points direction makes in paragraph 5-6, ठीक है, तो paragraph 5-6 में या फिर टॉपिक का नाम है, the advent of television from rationality to emotion, ठीक है, इस topic में जो और था रहे हैं फिरेक्शन है, उन्होंने कौन से दो important points को discuss किया है, तो first point उन्होंने discuss किया, कि जो television है, उसने, television has been changed our culture, ठीक अच्छा है, television ने हमारा culture change कर दिया, before the television, we entertain ourselves by typographic culture, ठीक है, लिखित चीज़ों को देख कर हम अपने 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 कर जाते हैं, then television के आने के बाद यह change होगा, change in the photographic, फिर हम TV देखके ही अपना time pass करते हैं, तो यह उन्होंने discuss करा है, then second point उन्होंने discuss करा है, television has been changed, our experience by showing accepts the modernization and commercial, ठीक है, television ने इसे sensational and commercial बना दिया, ठीक है, sensational बना दिया, sensational and commercial बना दिया, then next question, then why did television pause the challenge to knowledge, ठीक है, क्यों television ने जो knowledge है उसे, knowledge का challenge उसे pause करते हैं, मतलब कि television जो है, उसके आने के बाद, लोगों को knowledge पढ़ने के मुकाबले, TV से लेना जाता पसंद था, suppose करिए कि आपको अगर एक book दी जाए, और आपको एक टेलेविजन पर वही book का show चल रहा हो, तो आप किस से knowledge लेना जल्दी पसंद करेंगे, basically सब जानते हैं कि television से इक हो, हम वीडियो देखके या फिर कुछ देखके समझ जाते हैं, कि उसमें क्या चल रहा है या फिर book की क्या story है, तो यही काल रता है, कि television ने knowledge को पीछे कर दिया था, ठीक है, then how did television change model life, ठीक है, तो television ने model life को किस तरह चेंज करा तो जो लोग थे, वो television के, चैनल बन गए, television के नीचे आ गए थे, ठीक है, television के अंतर आ गए थे, लोग television के, बहुत जादा यूज़ करते थे, ठीक है, उन्हों knowledge पढ़ते हैं, कि मुकाब्ले television से लेना ज्यादा पसंद था, और तो और television पर commercial और entertainment की things ज्यादा आती थे, तो लोग वहां से knowledge लेते थे, ठीक है, लोग वहां से knowledge लेना जल्दी पसंद करते थे, तो यह कारान है कि television ने model life change कर दीती थे, The next question है, Where was the internet primarily used for it in initial years? ठीक है, तो यह मैंने आपको बता है कि internet शुरुवाती यह सालों में, internet शुरुवाती शालों में कहां-कहां use किया जाता था, तो जैसे कि मैंने आपको बता है कि internet शुरुवाती शालों में एक बड़े way में use किया जाता था युनिवर्सिडी इसको connect करने के लिए, ठीक है, for group discussion, blog, internet, magazine, magazine, mailing list and forms fill करने के लिए internet का use किया जाता था, ठीक है, तो इसका मतलब है कि internet ने जो प्रोड़क्शन नॉलिज के प्रोड़क्शन ने उसे कम किस तरह करा, ठीक है या फिर उसे बहुत ज्यादा कम किस तरह करती है, तो इसका जवाब है कि जब internet आया तो लोगों को knowledge internet से लेना जादा पसंद आगी ठीक है, लोग भर बैठे बैठे कासी साधी knowledge गीन कर सकते थे ठीक है, तो प्रोड़क्शन को knowledge को बुक के मुकाब्ले पढ़ने की बदा है, लोगों ने इंटरनेट पर पढ़ना जादा अच्छा समझा ठीक है, लोग इंटरनेट पर जो knowledge प्रोड़क्शन करते थे ठीक है, उसकी भी कोई पकीव हो नहीं थी कि knowledge रियल है, ठीक है, तो यही था कि असली knowledge को दबा दिया गया उस टाइम, तो आपका ये question खतम होता है, आपका chapter ने इसमापत होता है, अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करें, अगर आपको कोई डाइट हो, तो आप मेरे सब्सक्राइब होता है, नोट्स तयार है, अगर आपको नोट्स चुछे हैं तो आपको नोट्स भी प्रोड़कर दिये जाएंगे, डिस्क्रेप्शन बक्स में मेरी जयमेल आइडि दे रखिए का मेरे को भोगोंसे मaल से मेल कर सकते हैं, मैंगो को नोट्स करसा हैं। आपको किति ट्सक्राइब होता हुए । आपको कुछञ़गर धार भी डिस्क्राइब्स पॉन्स नोट्स हैं। झाल झाल